तौछुन का आपका जीरो ओयल कुगिंग रेसेपीज में आज मैं आपको जीरो ओयल कुकिंग में पालग कड़ी और पालग पनीर दोनों यहीं मैं आपको बनाना बताऊंगी तो देखिए मैंने पालक को अच्छे से दो करके साफ करके रखा हुआ है और दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि मैंने पानी को बॉइल होने रखा था जो कि बॉइल हो चुका है अब इसमें मैं जो यह मैंने पालक दो के रखा है वो मैं इसे डालोंगी और इसे मैं 5 मिरिट के लिए पकने के लिए रखूंगी ताकि इसका कलर भी न जाये और पालग जो है वो हलका सा पक भी जाये और ये जब मेरा पालग बॉल हो जाएगा उसके बाद मैं इसका पेस्ट बनाऊंगी चलिए जब तक यह बॉइल होता है मैं इसके आपको next step बता देती हूं कि हमें क्या करना है यह देखिए मैं जो पालक डाला था वह बॉइल हो चुका है और मैं गैस बंद कर देती हूं और पालक को निकाल लेती हूं और उसके बाद मैं आपको इसका अगला step बताऊंगी यह देखिए फ्रेंड्स आप देख सका रख दिया है गरम होने को और यह गरम भी हो गई है अब मैं इसमें कि मैं बता रही हूं मैंने आपको लास्ट दो वीडियो में बताय था कि मैं अभी इन दिनों कावरुज्टिम जीरा नहीं डाल रही हूं इसमें एक टी स्पून पंच पोरन मसाला में डाल रही हूं इससे आपकी जो सबजी बनेगी उसमें बहुत अच्छं टेस्ट यह यह कि इसटे एक मिनट के लिए मुझे ड्राय रोस्ट करना है जब यह रोस्ट होगा तो इसमें स्टार्ट हो जाएंगे जैसा कि आप आवा सुन सकते हैं कि यह जो मसाला है रोस्ट हो नहां है और अब मैं इसमें प्याज और लेसन जो मैंने ताटकी रखा है वो मैं इसमें डाल सब्सक्राइब और ये मैं इसमें दाल रही है यह मैंने इसमें डाल दिया है अब वही सेम प्रोसेस मुझे इसे लगातार चलाना होगा और मुझे इसे ब्राय रोस करना होगा कुछ सेकिंड के लिए यह देखिए और एक मिनत तक मुझे से लगातार कशलाना है, हलका सा ब्राउन होने के बाद मैं इसमें लगातार चलाना है उल फिर जाए पमकाश को पकांगी इस तरीके से प्याज को मुझे 1 टी स्पून पानी करके डालना है और इस प्याज को मुझे पकाना है इसमें सारा पानी एक ही बारवे आपको नहीं डालना है नहीं तो सबजी जो है वो बेकार बनीगी उसमें टेस्ट नहीं होगा तो यह देख सकते हैं कि आप एकदम कैसी वन रही है सबजी है आप देखिए कि यह जो हमारे प्याज है इनका कलर चेंज हो गया है और इसी स्टेज पे अब मैं 1 टी स्पून पानी डालूंगी और फिर इसे में पकाऊंगी चलिए यह जब तक प्याज हमारे पकते हैं उसके ऌक भाद मैं आपको बताती हूं कि क्या करना है और हमें एक मारे प्याज हमारे करना दग कि aby जब तो फिरस नहीं को ऊछी हमी पहल है मोनिति प्याज का कलर कैसा हो गया है और साथ ही उसका नेक्स्ट स्टेप भी आपको बताऊंगे यह देखिए फ्रेंट्स आप देख सकते हैं कि यह जो हमारा प्याज है वह अच्छे से अब इसी काम पर हमें टमेटर्फीयूरे अपस्ट और हमें गया मार्केट वाला जो लेशक्ते हैं और घर भी बना सकते हैं मैं अभी इंगयान दाल करहिए जीग देख सखते हैं मैंने इसमें डाल दिया है और इसे एक मिनट में पकाऊंगी इसके बाद मैं सारे मसाले इसमें डालूंगी और आपको बताऊंगी चलिए इसे मैं एक मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देती हूं और इसी में मैं हलका सा पानी भी डाल देती हूं यह मैंने इसमें पानी दाल दिया गए और इसे एकनर के लिए पका लेती हूं उसके बाद सारे मसाले डालते टाइम में आपको फिर इसका स्टेफ बताती हूं यह देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं सबजी का कलर जो मसाला है, अब मैं इसमें जो सारा मसाला है वो मैं डालोगी, सबसे पहले मैं इसमें हिंग डाल रही हूँ, और वन टी स्पून जीरा डाल रही हूँ, वन टी स्पून इसमें मैंने गरब मसाला डाला है और वन टी स्पून मैंने इसमें धनिया डाला है, और इसमें अब मैं हल्दी डाल देती हूँ, यह देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें मैं थोड़ा सा हल्दी डाल रही हूँ, और इसमें हल्का सा पानी डालके और इस मसाले क तो मुझे पकाना होगा देख सकते हैंimizi अब में मैं हलका सा १ानी डाल के इसको पका रही हूँ और आपको भी वही करना है कि जब आपको लगे कि मसाला जो है कढही के तले पर चिपकने वाला है या चिपक गया है तो हलका सा इसमें पानी डालना है और इसे पकाना है सेम प्रोसेस है जैसे बाकी रेसेपीज में मैं आपको हमेशा बताती हूँ यह देखिए अब मैं इसको पकने के लिए एक मिनिट रखोंगी और इस बीच में अगर हमें लगेगा कि जो मसाला है वो कड़ाई के तले पर चिपक रहा है तो इ इसी तरीके से हमें इसके प्याज और यह जो सारे मसाले हम निडाले हैं उनको हमें पकाना है चलिए जब तक यह पकता है मैं इसका next step कर लेती हूँ और आपको बताती हूँ यह देखिए friends अब मैं इसमें इसी मसाले में अपने स्वाद के हिसाब से मैं नमक भी डाल देती ह हूँ और इसे फिर से चला के पकने के लिए मैं छोड़ देती हूँ चलिए जब तक ही पकता है मैं पालक का पेस्ट तयार कर लेती हूँ पालक का पेस्ट बनाते टाइम मैं उसमें हरी मिर्च भी मैं पीस लूँगी ताकि वो हमारे मूं में ना आये और साथ ही अभी मैं इ अच्छे से पक जाएगा और अध्रग भी अच्छे से पक जाएगी यह देखिए फ्रेंट्स आप देख सकते हैं मैं इसमें अध्रग को कस्के डाल दिया है और अब मैंसे फिर से दो मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दूँगी और जब यह मसाला पक जाएगा उसके बाद हम पालक का जो पेस्ट हमने बनाया है वो हम इसमें डालेंगे चलिए मैंसे दो मिनट के लिए पकने के लिए रख देती हूं यह देखिए फ्रेंट्स आप देख सकते हैं कि 5 मिनट बाद हमारा मसाला इस तरीके का हो जाएगा और अब हमें इसी स्टेज पर जो पालक हमने पेस्ट बना के रखा है वो हमें इसमें डालना होगा और अब मैं इसमें झो पालक का पेस्ट मैंने बनाया है हरी मिर्च डाल के वह मैं इसमें डाल रही हूं और इसे अच्छे से मिक्स करके मसाले में हमें देख सकते हैं और ये जो पालक की कड़ी बनी है इसमें आप पनीर को सेख करके वो भी आप इसमें मिक्स कर सकते हैं और ये एक तरह से देखा जाए तो आपका पालक पनीर भी बन सकता है और एक simple पालक कड़ी भी आप इसे कह सकते हैं मैं आपको दोनों तरीके से ही बताऊंगी और ये जो मेरी बनी है पालक कड़ी बनी है आप चाहें तो इसमें boil आलू के pieces भी आप डाल सकते हैं और पनीर भी आप इसमें डाल सकते हैं अब मैं इसे पांच मिनट पकने के लिए फिर रखूंगी और पांच मिनट बाद आपको मैं बताऊंगी कि हमारा पालक कड़ी कैसा तयार हुआ है और साथ ही आप इसको पालक पनीर की तौर पर कैसे ही सबजी को बना सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी देखिए फ्रेंड्स मैं आपको इसमें पालक पनीर वाली रेसीवी भी बता रही हूँ मैंने इसमें हेल्दी ओईल यूज किया है और आप अपने इसाब से जो ओईल आपको यूज करना है यह मैंने वन टीज स्पून लिया है और इसे मैं अच्छे से चाव तरफ फैला लेती हूँ यह मैंने इसे अच्छे से फैला लिया है और अब मैं इसमें पनीर को अच्छे से शेख लूँगी और सेखने के बाद इसके पीसेज करती हूँ और आपको बताती हूँ फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमारा जो पालक कड़ी है वो पककर के एकदम तयार है अब मैं इसे सर्विंग बोल में डालती हूँ और आपको बताती हूँ दूसरी तरफ हमारा जो पनीर है वो भी हमने अच्छे से सेक लिया है और अब आप इसे पालक पनीर में कैसे Конवर्ट करेंगे वो मैं आपको बताओंगी दूसरा अगर आपको प्लेन पालक कड़ी खाना है तो वो किस तरीके से बनाएंगे और आपको बताती हूं गर्मा गरम पालक कड़ी तयार है और अब आपको इसको पालक पनीर में चेंज करना है तो सिंपली आपको बस इतना सा करना है कि आपको पनीर को सेक लेना है और इस तरीके के पीसेज में जैसा आपको सही लगे हो उस तरीके के पीसेज में आपको कट क यह मैं इसमें दो पीस इसमें डाल रही हूं यह देख लीजिए मैंने पड़ी इसमें डाल दिया है और सिंप्ली अब मुझे इसमें यह जो कड़ी हमने बनाई है वो हमें इसमें डालनी है लीजिए आपका और पालक कड़ी तैयार है प्लीज अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा शेयर भी कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बबाई